तो जनाब एक गना आया और वो गाना बहुत हिट हुआ बहुत वाइरल हुआ सब ने वो गाना सुना लेकिन बहुत चारे ऐसे लोग हैं जिने उस गाने का मतलब समझ नहीं आ रहा था पर वो उसका म्यूजिक इंजोई कर रहे थे दबा गे गा रहे थे लेकिन उन्हें पता हा नहीं था कि आखर उसमें शायर कहना क्या चाहरा है अपने लेक्स के थूँ मैं आपको इसका आज मतलब बताती हूँ छाईरी में वो कहता है बिलो बग्यह बिलेयांदा की करेंगी बगगे बगगे बिले आंदा की करेंगी यानि कि वो नीली आंखों वाली लड़की बिलो बिलो उस लड़की को कहते हैं जिसकी आंखे नीली है उससे पूछता है कि तुम ये गोरे गोरे बिली आंखों वाले लड़कों का क्या करोगी बगगा कहते हैं गोरा रंग होजस लड़के का यानि किसी अंग्रेज को या वैसे ही किसी का रंग बहुत चिक्टा है तो आप उसको कहेंगे कि बगगा है तो वो ये कह रहा है कि तुम नीली आंखो माई लड़की बिलो तुम ये इन गोरे लड़कों का क्या करोगी आगे वो अपने कंप्लेक्स का इजहार भी कर रहा है इस काने में साथ में वो ये कह रहा है कि मेरा मारदा उबाले खून अंग अंग चूँ कैसे उसने बताया है कि उसका बलड प्रेशर हाय हो जाता है बिलो को उन बगगे बगगे बिलों के साथ देख के है फिर आगे शायर कहता है काले जे लबास दी शकीनन कुडी दूर दूर जावे मेरे काले रंग तो वो मेरे लिए नहीं कह रहा बहराल मैंने भी काले कपड़े पहने हैं लेकिन वो उस लड़की को कह रहा है जिससे वो कंप्लेकस में आगया है कि गुरे लड़कों के साथ दूर्ओती है कहता है कि तुमें काला लिबास पहनन बहुत पसंद है तुमें काला लैप्टॉप रखना पसंद है तुम्हारी स्कूटी का रंग काल है तुम्हारे अपने बाल काले हैं लेकिन तुम्हें मेरा काला रंग पसंद नहीं है तो इस गाने के थूँ उसने उस बिलो पे अपना सारा गुसा निकाल दिये क्योंकि उसने लाख कोशिश कर लिये कि वो अपना रंग किसी तरीके से ठीक कर ले नाइट क्रीमें भी सारी इस्तिमाल कर चुका है फेशल भी करा चुका है बिचारा लेकिन उसका रंग नहीं हो रहा है सही लड़की उसको लिफ नहीं करा रही अब वो बिचारा इस गाने के थूँ अपनी फीलिंग्स को बयान कर रहा है तो ये तो था चनाब इस गाने का तरजमा यानि के बिलो बगे बिले आंदा की करेंगी बगे बगे बिले आंदा की करेंगी काले जे लिबास दी शकीन नकुडी दूर दूर जावे मेरे काले रंग तो तो होपफुली आपको ये तरजमा समझ आ गया होगा आपने अब इस गाने को पित कर लिया होगा, अब जब आप ये गाना गाएंगे तो ज्यादा मजा लेके गाएंगे, अब आपने मुझे कॉमेंट में वो गाने बताने हैं, वो गाने मेंशन करने हैं, तो कि आप गाते हैं, सुनते हैं, लेकिन आपको उनका मतलब नहीं पता, पंजाबी में वो गाने है और आपको नहीं पता कि उसमें वो क्या कहना चाह रहे तो मैं कोशिश करूँगी कि आपको उनका भी मतलब समझाओ